जय हिंद प्यारे बच्चों, आप सभी का मेरे चैनल में बहुत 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 स्वागत है। आज हम देखेंगे कि सोते क्यों नहीं नन्हे शेर। एक छोटा सा शेर है जो दिन रात खेलना चाहता है और वो रात में भी सोना नहीं चाहता, लेकिन उसके दोस्त रात में सो जाते हैं तो फिर वो परेशान होता है खेलने के लिए। इस कहानी को लिखा है चेन शी ने और इलस्ट्रेटर भी चेन शी हैं और इसके ट्रांसलेटर हैं ममता नैनी। सोते क्यों नहीं नन्हे शेर? सूरज ढलता है और चाँद धीरे से आसमान में उगता है। समय आ गया नन्हे शेर कि सभी दोस्त अपने अपने घर जाएँगे। नन्हे शेर ने मन में सोचा, मैं तो अकेला रह गया, अभी तो मैं अपने दोस्तों के साथ जी भर खेला भी नहीं था। अगर मैं चाँद को छिपा दूँ तो कभी रात नहीं होगी और सूरज हमेशा आसमान में चमकता रहेगा, शेर ने ऐसा सोचा। नन्हा शेर झट से छत पर चढ़ गया, मगर चाँद तो यहाँ से बहुत दूर है। अब उसने एक लंबे पेड़ पर चढ़ने का सोचा। चाँद तो अब भी पहुँच के बाहर है। नन्हा शेर फिर एक पहाड़ पर चढ़ा, फिर एक और पहाड़ पर और फिर तीसरे पहाड़ पर। वह सबसे ऊँचे पहाड़ पर चढ़ा और आखिरकार वह चाँद के पास पहुँच गया। नन्हे शेर ने चुपके से चाँद को अपने बस्ते में छिपा लिया। नन्हे शेर के सभी दोस्त नींद से जागे और हैरान हुए। वाह, अब वे जब तक चाहें तब तक खेल सकते हैं। वो सब लोग पार्क में गए और उन्होंने खूब मज़े किए। वे घंटों पहाड़ी पर साथ खेलते रहे। सूरज सचमुच नहीं ढला, न रात हुई। मगर यह क्या, धीरे धीरे नन्हे शेर के सभी दोस्त बहुत थक गए। अब जब लगातार खेलेंगे तो थकना तो वाजिब है, थक ही जाते हैं। नन्हे शेर ने सोचा, मैं तो फिर से अकेला रह गया, बेहतर होगा कि मैं चाँद को आसमान को लौटा दूँ। अब चाँद वापस आसमान में है। शांत रात में नन्हा शेर और उसके दोस्त हमेशा की तरह सो जाते हैं और सुबह बिल्कुल ताज़ा होकर उठते हैं। उनमें बहुत ताकत होती है, थके हुए नहीं होते, तो वो फिर से खेलने लगते हैं। अगले दिन रोज की तरह सूरज उगाता है। नन्हा शेर और उसके सभी दोस्त फिर एक साथ खेलते हैं।
तो बच्चों, आप यहाँ पर एक बात समझिए कि रात होना कितना ज़रूरी है। यदि रात नहीं होगी तो हम दिन भर काम करते रहेंगे और हमारा शरीर थक जाएगा। दिन भर खेलेंगे भी तो भी थकेगा, काम भी करेंगे तो भी थकेगा। इसलिए आराम करने के लिए रात का होना बहुत ज़रूरी है। तो दिन और रात होना ज़रूरी है, सबके अपने अपना महत्व है। यदि दिन नहीं होगा तो रात का क्या महत्व और रात नहीं होगी तो दिन का क्या महत्व, इसलिए दोनों एक दूसरे के पूरक हैं। फिर मिलती हूँ आपसे, तब तक के लिए गुड बाय।